हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel AkStudyNotes में। आप सभी दोस्तों का मैं अमित शुक्ला बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम बात करें दोस्तों बीए थर्ड सेमेस्टर के सभी छात्र छात्राओं के लिए जिनका पॉलिट-, political science सब्जेक्ट है, यानी कि राजनीति शास्त्र। इसमें दोस्तों कुछ आपका नया प्रश्न है जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक और बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका क्वेश्चन होगा। इसमें हम आपको बताएंगे दोस्तों धर्मनिरपेक्षता के बारे में। धर्मनिरपेक्षता किसे कहते हैं, धर्मनिरपेक्ष कि धर्मनिरपेक्षता का जो परिभाषा है उसे आप लोग कैसे लिखते हैं, धर्मनिरपेक्षता का मतलब क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो दोस्तों चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए और सब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लस में बेल आइकन दबा दीजिए, आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बिल्कुल मिलता रहे। और दोस्तों कुछ पॉइंट ये है कि आप लोग को पढ़ना लिखना और सारी चीज़ें जो आपके बीच में मैं आप लोग के साथ उपस्थित होता हूँ, ये हमारा एक सौभाग्य की बात है कि हम आपके बीच में पढ़ाने का और आप लोग के मन को आकर्षित करने का एक नया पॉइंट है जो हम हमारे आप लोग के बीच में एक गूढ़ गूढ़ सा भरा हुआ एक रस है जो हम आपको यानी कि उस रस को हम लोग पान करते हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे मोस्ट टॉपिक और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट तथ्य है जो हम लोग प्रश्नों के माध्यम से पढ़ते हैं और अपने जितने भी, अ, टॉपिक्स होते हैं वो क्लियर करते चलते हैं। तो दोस्तों फटाफट आप लोग चैनल को लाइक करते रहिए, स-, सब्सक्राइब करते रहिए और वीडियो को ज़रूर एक दूसरे को शेयर करते रहिए। हम ला-, हम आप लोग के बीच में सारे पॉइंट और सारे जो क्लियर होते हैं, जो तथ्य होते हैं वो क्लियर करते रहते हैं। तो I hope आप लोग को ये सारी चीज़ें समझ में आ रहा होगा और हमने आपको एक एक पॉइंट करके एक एक टॉपिक्स आपको सारी चीज़ क्लियर करते हैं। और आज मैं इसमें आपको केवल क्वेश्चन सब्जेक्ट यानी कि क्वेश्चन आपको सॉल्व करा रहे हैं। इसके बाद में मैं आपको मॉडल पेपर, उसके बाद में फिर आपका फिफ्थ सेमेस्टर के सारे जो भी क्लासेस चल रही हैं वो आपको आप लोग ज़रूर अपने आप में अंतर ध्यान होकर पढ़िए दोस्तों। अब जैसे आपका यहाँ पे क्वेश्चन दिया जाएगा, क्वेश्चन है दोस्तों धर्मनिरपेक्षता की परिभाषा बताइए, इनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। सबसे पहले आप लोग, अ, समझेंगे कि धर्मनिरपेक्षता का मतलब क्या होता है, धर्मनिरपेक्षता की परिभाषा क्या है। तो I hope इसमें सारी चीज़ें आपको समझ में आएगा। अब इसमें जैसे आपका धर्मनिरपेक्ष होता है दोस्तों, राज्य से सामान्य अभिप्राय कि राज्य का कोई अपना धर्म नहीं होगा। धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है कि, अ, जो, अ, धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये होता है दोस्तों कि धर्म का कोई भेदभाव ना, यानी कि धर्म से कोई भेदभाव नहीं हो, यानी कि धर्म के प्रति कोई भी जागरूक ना हो। धर्मनिरपेक्षता का मतलब यही होता है, यानी कि धर्म के प्रति कोई भी एक दूसरे को कोई प्रेरित नहीं करेगा, यानी कि धर्म से कोई मतलब ना रखे, तो इसी को धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। तो I hope ये आपका political science का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ये थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन भी है।
अब आपके नज़रिए से इसमें आता है कि धर्मनिरपेक्षता की परिभाषा, हेडिंग डालेंगे धर्मनिरपेक्षता की परिभाषा। इसमें लिखेंगे कि धर्मनिरपेक्षता, जो धर्मनिरपेक्ष राज्य से सामान्य अभिप्राय ये है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, यानी कि धर्मनिरपेक्ष का मतलब यही होता है कि अपना कोई धर्म ना हो, यानी कि ये धर्म, धर्म से कोई अस्तित्व ना हो। वह अपने कार्यों के लिए धर्म को आधार नहीं बनाएगा, यानी कोई भी राज्य अपना कार्य करेगा तो धर्म का कोई आधार नहीं बनाएगा। तथा धर्म के आधार पर वह अपने नागरिकों के साथ कोई भेदभाव नहीं करेगा। अगर राज्य में आप राज्य के प्रति कोई भी कि कोई भी प्रतिव्यक्ति नागरिक हो, उसमें धर्म का कोई भी भेदभाव नहीं, चाहे आप ब्राह्मण हैं या मुस्लिम हैं या आप कोई भी कास्ट के हैं, हिंदू, ईसाई, सिख धर्म, कोई भी आपके आपका कास्ट हो, इससे कोई भी आपका मतलब नहीं है। इसमें यही बताया गया धर्मनिरपेक्ष का मतलब यही है। सा, उसके बाद फिर आता है आपका नेक्स्ट पॉइंट कि राज्य के धर्म द्वारा नहीं कि राज्य के राज्य के द्वारा धर्म को राजनीति से पूर्णतः पृथक रखा जाए, यानी कि जो धर्म है वो राजनीति से क्या होगा, अलग रखा जाएगा। राजनीति क्षेत्र में धर्मनिरपेक्षता से अभिप्राय है कि राज्य के अधिकारियों की नियुक्ति व चुनाव, शासन की नीतियाँ, शासन के द्वारा आर्थिक सहायता आदि धर्म के आधार पर ना हो। राजनीतिक दलों एवं अन्य संस्थाओं का संगठन धार्मिक आधार पर ना किया जाए। राज्य का कोई धर्म ना हो और न्यायालय द्वारा धर्म के आधार पर कोई भेदभाव ना किया जाए। राज्य के द्वारा नागरिकों को यह अधिकार दिया जाना चाहिए कि कोई भी नागरिक अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को अपना सके और किसी भी धर्म को त्याग कर सके। अतः हम कह सकते हैं कि राज्य जो है वो धार्मिक आधार पर कोई भेदभाव ना करे और सभी नियुक्ति एवं सामान्य योग्यता के आधार पर किया जाना चाहिए। यानी कि जो धर्मनिरपेक्ष है वो क्या होना चाहिए, अगर कोई कहीं किसी का भी किसी के पद पर भी नियुक्ति किया जाना चाहिए तो इस पर कोई भेदभाव ना होना चाहिए और ये केवल आपकी योग्यता के आधार पर ही नियुक्ति किया जाना चाहेगा, यानी किया जाएगा। यानी कि अगर आपके पास योग्यता है, आप आपके पास एबिलिटी उस लेवल के लिए है, तभी आप वहाँ पे नियुक्ति होंगे। यही धर्म कह रहा है और यही आपका राज्य भी कह रहा है। यानी कि धर्मनिरपेक्ष का मतलब यही होता है कि आपका धर्म के प्रति कोई भी इसमें ये पॉलिटिकल साइंस के आपका राज्य के प्रति कहा जा रहा है कि राज्य में कोई भी धर्म का सिस्टम नहीं है।
उसके बाद फिर आता है आपका विभिन्न विचारकों ने धर्मनिरपेक्षता की परिभाषाएँ निम्न रूप से दी हैं। वो कैसे? इसमें आपका डॉक्टर राधा कृष्णन जी के अनुसार है कि डॉक्टर राधा कृष्णन महोदय जी के अनुसार कहा गया है कि धर्मनिरपेक्ष होने का तात्पर्य अधर्मी होना या संकुचित धार्मिक धार्मिकता पर चलना नहीं होता है। यानी धर्मनिरपेक्ष होने का मतलब अधर्मी होना या संकुचित धार्मिकता पर चलना नहीं होता, वरन उसका तात्पर्य पूर्णतः आध्यात्मिक होना होता है। क्या होना होता है? पूर्णतः आप आध्यात्मिक हो जाइए। वेंकट रमण महोदय जी ने कहा है इसमें उन्होंने कहा है धर्मनिरपेक्ष के बारे में, ऐसा राज्य ना तो धार्मिक होता है और ना धर्म विरोधी, यह धार्मिक क्रियाओं पर और मत मतांतरों से परे तथा धार्मिक मामलों में तटस्थ रहता है। नहीं, उस पर क्या होता है, हमेशा तत्पर रहता है। उसके बाद फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के महोदय जी के अनुसार का बताया गया है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का अर्थ यह नहीं है कि हम लोगों को धार्मिक भावनाओं का आदर नहीं करेंगे। यानी कि इनके कहने का मतलब, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के कहने का मतलब है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब ये नहीं हुआ कि आप धर्म के प्रति जागरूक ना हों, आप धर्म के प्रति अपने धर्म को ज़रूर आप बढ़ावा दें, लेकिन राज्य के प्रति, राज्य के अंदर नहीं, वो अपने आप में कर सकते हैं। यानी इनके कहने का मतलब यह है यह है कि राज्य लोगों पर किसी धर्म को नहीं थोपेगा, यानी कि जो राज्य है वो किसी धर्म को नहीं थोपेगा। जैसे आप मुस्लिम हैं तो आपको ये त्याग नहीं करना कि आप हिंदू का, हिंदू धर्म को आप ज़बरदस्ती अपनाएं, या कोई हिंदू है तो आप मुस्लिम को, मुस्लिम कोई भी मुस्लिम हिंदू धर्म को ज़बरदस्ती नहीं करवाएगा। तो यही होता है आपका न धर्मनिरपेक्ष का मतलब। जो जैसा है वो ऐसा ही रहेगा, जिसको अपने मन से त्याग करना चाहेगा वो त्याग कर सकता है धर्म को। तो ये है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के अनुसार बताया गया है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का अर्थ यह नहीं कि वह हम लोगों की धार्मिक भावनाओं का आदर नहीं करेंगे। इसमें इसका तो केवल यही अर्थ है कि राज्य केवल, राज्य केवल किसी धर्म को नहीं थोपेगा। संक्षेप में कहा जाए कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का यही अर्थ होता है कि राज्य विभिन्न धर्मों में से किसी एक के साथ पक्षपात ना करे और ना किसी धर्म को राजकीय धर्म घोषित किया जाए। तो ये था भीमराव अंबेडकर महोदय जी के अनुसार धर्मनिरपेक्ष की परिभाषा। I hope आप लोग को ये सारे प्रश्न आपको समझ में आ रहे होंगे। अब आता है धर्मनिरपेक्षता की विशेषताएं। धर्मनिरपेक्षता की विशेषताएं क्या होनी चाहिए? इसमें आता है धर्मनिरपेक्षता की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। फर्स्ट नंबर है बताया गया इसमें दोस्तों कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा। जो धर्मनिरपेक्ष राज्य होंगे, यानी कि जो धर्मनिरपेक्ष राज्य बनाए गए हैं, उनका कोई भी अपना धर्म नहीं होगा, चाहे वो हिंदू का हो, चाहे वो मुस्लिम का हो, चाहे वो ईसाई का हो या चाहे सिख का हो, अदरवाइज कोई भी आपका इसमें हिंद, आपका हिंदुइज्म हो। फिर सेकंड नंबर है, इन, इसमें सभी धर्मों के प्रति सहनशीलता होती है। धर्मनिरपेक्षता में कहा गया है कि सभी धर्मों के प्रति क्या होना चाहिए, सहनशीलता होना चाहिए। सहनशीलता का मतलब अपने आप में उस पर एक मोटिवेटेड होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि सहनशीलता सबसे मोस्ट बताया गया है। थर्ड नंबर है दोस्तों इसमें कि धर्मनिरपेक्ष राज्य अधार्मिक नहीं होता है, यानी कि जो धर्मनिरपेक्ष राज्य है वो अधार्मिक नहीं होता है, यानी अधार्मिक मतलब अधर्मी जिसे कहते हैं ना, तो वो ऐसा है रहेगा कि किसी के धर्म को वो क्या करेगा, भंटाबोड़ कर देगा। फोर्थ नंबर आता है आपका, यह लोकतंत्र का पक्षपाती होता है। लोकतंत्र का मतलब होता है दोस्तों कि वो एक ही नियम पर चलने वाला होगा जो संविधान में बनाया गया है, यानी कि जो लोकतंत्र का आदर कर रहा है। फिर फाइव नंबर फाइव नंबर बताया गया है, इसमें धार्मिक शिक्षा का निषेध होता है। मतलब धर्मनिरपेक्षता जब आप पढ़ेंगे तो इसमें धार्मिक जो शिक्षा है, जो धार्मिक शिक्षा आप पढ़ते हैं वो इसमें निषेध होगा। जैसे इसमें धार्मिक शिक्षा में आपका जो धर्म से रिलेटेड होता होता है उसके बारे में बताया। सिक्स नंबर है कि सभी धर्मों के नागरिकों का जो समान अधिकार मिलता है, यानी कि जो सभी धर्मों के नागरिकों को समान अधिकार मिलता है। धर्मनिरपेक्ष में आपको सभी धर्म के जो नागरिक हैं उनको एक रूप से एक अधिकार दिया जाता है, चाहे वो जैसे भी कास्ट, बट आज के युग में ऐसा नहीं है। लेकिन इसमें हमें ध्यान नहीं देना है, हमें आपको धर्मनिरपेक्ष बनना है। अगर राज्य में अगर आप कुछ करना चाहते हैं या आप किसी पद पे हैं तो आपको धर्मनिरपेक्ष बनना पड़ेगा। सेवेंथ नंबर है कि ऐसा राज्य किसी भी धर्म का विरोध नहीं करता है, मतलब कोई भी राज्य हो किसी भी धर्म का विरोध नहीं करेगा, चाहे वो जैसा भी हो। एट्थ नंबर है कि कोई भी नागरिक किसी भी धर्म का विरोध नहीं करता है, यानी कि कोई भी नागरिक हो किसी भी धर्म का विरोध नहीं करेगा। यानी कि ये धर्मनिरपेक्षता की विशेषताएं हैं। यानी कि अगर आप धर्मनिरपेक्ष हैं या आप किसी पोस्ट पे हैं या किसी आप किसी भी पोस्ट वाइज का आप काम कर रहे हैं तो उस पर आपको धर्म के प्रति कोई भी आपका, यानी कि कोई भी नागरिक धर्म के, के प्रति कोई भी विरोध नहीं करेगा और ना ही कर सकता है। तो ये था धर्मनिरपेक्षता की विशेषताएं। तो I hope आप लोग को धर्मनिरपेक्षता के बारे में भी समझ में आया। हर बार मैं आपको धर्मनिरपेक्षता के बारे में बताने का प्रयास करता था और आप लोगों को हर बार समझाने का भी प्रयास किया है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लस में बेल आइकन दबा दीजिए, आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलकर मिलता रहे दोस्तों। और आपको जो भी चाहिए आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, सर हमें ये पीडीएफ चाहिए या हमें सर और third semester, fourth semester, fifth semester का क्लासेस में आपको जो भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए या फिर आप लोगों को जो भी आपका टॉपिक्स के प्रति आपको पढ़ना है, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मैं आपको ज़रूर सारे प्रश्न और सारे टॉपिक्स आपको एक एक पॉइंट करके बताऊंगा। तो दोस्तों इसी के साथ अगली वीडियो में हम आपके साथ फिर से उपस्थित होंगे। धन्यवाद दोस्तों।